हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज मैं आप सभी के बीच ग्रेडर के बारे में बताऊंगा और दिखाऊंगा। इसका जो देखिए लोकेशन आप सब देख लीजिए, liugong का ग्रेडर है और इसका जो है मॉडल नंबर दिखा दूँ आप सभी को। तो इसका मॉडल नंबर पीछे दिया हुआ है 414 है, BS3 है, 123। ठीक है फ्रेंड्स, BS3 है। इसमें जो है रेडिवाटर के बारे में क्लियर जानकारी देंगे। रेडिवाटर में कितना पानी लगता है, कहाँ से डाला जाता है और कितना कुलेंट मिला कर डाला जाता है, कहाँ से निकाला जाता है सर्विस के समय में, इसी के बारे में क्लियर जानकारी देंगे। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आप सभी को दिखा दूँ इसका माउथ किधर से दिया गया है। इसके लिए आपको इस टायर पर चढ़ना पड़ेगा। इसमें जो है आए कुलेंट डालते कहाँ से है, उसके बाद में आप सभी को बताऊँगा कितना डालते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चढ़ते हैं ऊपर। तो मैं आ गया इसके ऊपर में, ये आप सभी को दिख ही रहा होगा। इसी माउथ को जो है खोल के और इसमें रेडिवाटर में पानी डाल सकते हैं। कितना मिला के डालेंगे, कितना कुलेंट डालेंगे, इसके बारे में आगे बात करेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यहीं से डाला जाता है। अब आप सभी को दिखा दूं इसका ड्रेन नोट किधर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका जो है ड्रेन नोट आगे का जाली खोलेंगे, ये जो आपको जाली दिख रहा है, यही जो है जाली खोलेंगे, उसके नीचे में आप सभी को दिख रहा होगा ड्रेन नोट। अभी जाली खुला हुआ नहीं है, जब सर्विस करना पड़ता है तो आप जाली खोल करके ड्रेन नोट से ड्रेन कर सकते हैं पानी को। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बारे में बता दिया। तो अब इसमें बता दूं, इसमें जो है कुलेंट और पानी दोनों मिक्स करके आपको 45 लीटर डालना पड़ता है, 45 लीटर। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसमें कितना मिक्स करना है ये अपने कुलेंट के ऊपर डिपेंड करता है, कुलेंट कौन सा क्वालिटी का है। लगभग अभी मिनिमम देखा जाए इसमें तो 15 लीटर कुलेंट है और 30 लीटर पानी, यानी पंद्रह तिया पैंतालीस, डबल एक लीटर कुलेंट में 2 लीटर पानी मिला करके इसमें अभी डाला गया है। ठीक है फ्रेंड्स, 45 लीटर इसमें है, 15 लीटर कुलेंट और 30 लीटर पानी। ठीक है फ्रेंड्स, पूरा पूरी इसमें 45 लीटर आता है, 45 लीटर इसमें कुलेंट और पानी मिला करके इस रेडिवाटर में डाल सकते हैं। ये जो है liugong का 414 BS3 है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बारे में ये अच्छी तरीके से आप सभी को समझ आ ही गया होगा। अगर समझ नहीं आया है और कुछ भी जानना चाहते हैं तो हमें एक प्यारा सा कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर जल्द से जल्द वीडियो लेकर के आऊँगा। और ये वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। हमारे फेसबुक पेज पर नए हैं तो फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। और जो है हमसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम पे जाइए, हमारा यूजर आईडी नेम है Bulet Kumar 68। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से कोई अगला ब्लॉग वीडियो में। तो आज के लिए बाय बाय।